नमस्कार, आप सभी का स्वागत है cg jobs news पर। दोस्तों, इंडिया पोस्ट के अंतर्गत में ग्रामीण डाक सेवक के भर्तियों के लिए छत्तीसगढ़ में फिर से विज्ञापन जो है जारी किया गया है, जिसकी विस्तृत जानकारी आज हम आपको इस वीडियो के माध्यम से देने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, इंडिया पोस्ट के अंतर्गत में ग्रामीण डाक सेवकों के विभिन्न पदों पर बम्पर भर्तियों के लिए छत्तीसगढ़ सर्कल के अंतर्गत में भर्ती के लिए विज्ञापन जो है जारी हुआ है और इसके लिए ऑनलाइन आवेदन जो है मंगाया गया है। इंडिया पोस्ट के अंतर्गत में ग्रामीण डाक सेवकों के छत्तीसगढ़ सर्कल में इस बार ग्यारह सौ सैंतीस पदों पर भर्तियों के लिए नोटिफिकेशन जो है जारी किया गया है और इसके लिए ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया जो है चालू की गई है। अभ्यर्थी यहाँ पर ऑनलाइन आवेदन आठ मार्च दो हज़ार इक्कीस से लेकर के सात अप्रैल दो हज़ार इक्कीस तक ऑनलाइन माध्यम से यहाँ पर अपना आवेदन जो है भर पाएंगे। इसके लिए यहाँ पर प्रेस रिलीज जो है विभाग द्वारा जारी किया गया है और ऑनलाइन आवेदन करने के लिए इसका लिंक जो है एक्टिवेट कर दिया गया है। अगर यहाँ पर ऑनलाइन आवेदन भरने में अभ्यर्थियों को कोई भी समस्या होती है तो अभ्यर्थी यहाँ पर ऑफिशियल जो नंबर दिया गया है उसमें कॉल कर सकते हैं। साथ ही साथ में यहाँ पर केरला सर्कल के अंतर्गत में भी चौदह सौ इक्कीस पदों पर भर्तियों के लिए ग्रामीण डाक सेवकों की भर्तियों के लिए नोटिफिकेशन जो यहाँ पर जारी हुआ है। दोस्तों आइए जानते हैं छत्तीसगढ़ डाक सर्कल के अंतर्गत में ग्यारह सौ सैंतीस पदों पर ग्रामीण डाक सेवकों की भर्तियों के लिए जारी किए गए इस विज्ञापन की डिटेल्स यहाँ पर जान लेते हैं। यहाँ पर ग्रामीण डाक सेवकों के विभिन्न पदों पर भर्तियों के लिए विज्ञापन इस बार जारी हुआ है, जिसमें ग्यारह सौ सैंतीस पदों पर भर्तियाँ की जाएंगी, जिसमें ब्रांच पोस्ट मास्टर बीपीएम के पदों पर भर्तियाँ की जा रही हैं, जिसमें आप यहाँ पर जॉब प्रोफाइल अच्छे से देख सकते हैं कि ब्रांच पोस्ट मास्टर बीपीएम का क्या कार्य है, क्या दायित्व है, आप यहाँ पर अच्छे से डिटेल्स में यहाँ पर पढ़ पाएंगे। यहाँ पर दिया हुआ है ब्रांच पोस्ट मास्टर के कौन कौन से कार्य हैं, कौन कौन से दायित्व हैं। इसके अलावा यहाँ पर assistant branch post master ABPM के भी पदों पर भर्तियाँ की जाएंगी। इसके भी यहाँ पर जॉब प्रोफाइल दिया हुआ है, कौन कौन से कार्य हैं, कौन कौन से दायित्व हैं, आप इसको अच्छे से यहाँ पर पढ़ सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर तीसरा जो पद है वो डाक सेवक का पद है। यहाँ पर डाक सेवक के पद के लिए भी जॉब प्रोफाइल दिया हुआ है। डाक सेवक के पद को यहाँ पर कौन से कार्य जो है, कौन से दायित्व यहाँ पर करने होंगे, आप यहाँ पर डिटेल से जो है पढ़ सकते हैं। यहाँ पर आपको वेतनमान सैलरी के बारे में भी निर्धारण जो है किया गया है विभाग द्वारा, तो आप यहाँ पर देख पाएंगे कि आपको जो वेतनमान सैलरी यहाँ पर दी जाती है वो टाइम के अनुसार जो है यहाँ पर दी जाती है, जिसमें ब्रांच पोस्ट मास्टर के पद पर अगर आपको चार घंटे की सेवा जो है ली जाएगी तो बारह हज़ार की सैलरी दी जाएगी और वहीं पर अगर पाँच घंटे की सेवा ली जाएगी तो चौदह हज़ार पाँच सौ रुपये की सैलरी जो है आपको यहाँ पर दी जाएगी। वहीं पर अगर आपको एबीपीएम या डाक सेवक के पद पर आप, आपका चयन होता है और चार घंटे की सेवा अगर ली जाती है तो दस हज़ार रुपये की सैलरी यहाँ पर दी जाएगी और पाँच घंटे की सेवा अगर यहाँ पर ली जाती है तो बारह हज़ार की सैलरी जो है यहाँ पर दी जाएगी। वही दोस्तों अब यहाँ पर देखते हैं शैक्षणिक योग्यता आयु सीमा किस प्रकार से होगी। ग्रामीण डाक सेवक के इन पदों पर भर्तियों के लिए आयु सीमा न्यूनतम अठारह वर्ष और अधिकतम चालीस वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए। आयु सीमा की गणना यहाँ पर आठ मार्च दो हज़ार इक्कीस की स्थिति में की जाएगी। यहाँ पर आयु सीमा में छूट किस प्रकार से दी जाएगी आप यहाँ पर देख पाएंगे।
एससी और एसटी के अभ्यर्थियों को पाँच वर्ष की आयु सीमा में छूट मिलेगी और वहीं पर अन्य पिछड़ा वर्ग के अदर बैकवर्ड कास्ट के अभ्यर्थियों को तीन साल की आयु सीमा में छूट जो है दी जाएगी। इसके अलावा यहाँ पर अन्य देख सकते हैं आप जिस भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, आप यहाँ पर आयु सीमा में छूट जो यहाँ पर देख पाएंगे। आइए दोस्तों, हम यहाँ पर शैक्षणिक योग्यताएं देखते हैं। तो आप सभी को बताना चाहेंगे इन समस्त पदों पर भर्तियों के लिए जो विज्ञापन अभी जारी हुआ है, इन सभी पदों पर आवेदन करने के लिए अभ्यर्थियों की न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता केवल दसवीं पास रखी गई है। ग्रामीण डाक सेवक के इन पदों पर भर्तियों के लिए मान्यता प्राप्त संस्थान से आपको कम से कम दसवीं उत्तीर्ण होना जरूरी है, जिसमें आपका एक विषय गणित और आपको लोकल लैंग्वेज हिंदी या फिर अंग्रेजी का ज्ञान या फिर आपके सब्जेक्ट में हिंदी या अंग्रेजी जो है होना जरूरी है। इस विज्ञापन में आपको यहाँ पर पता चल जाएगा कि कौन कौन से लोकल लैंग्वेज सर्कल हिसाब से दिए गए हैं। तो छत्तीसगढ़ सर्कल के अंतर्गत में हिंदी को यहाँ पर लोकल लैंग्वेज जो है माना गया है। तो लगभग दसवीं क्लास में सभी जो है हिंदी और अंग्रेजी और गणित जो है पढ़ते हैं। कि ओपन के छात्र जो स्पेशली अलग अलग सब्जेक्ट छाँट करके लेते हैं तो उनके लिए कह नहीं सकते, मगर दसवीं जो है रेगुलर पढ़ने वाले सभी अभ्यर्थियों को होता है। तो यहाँ पर दसवीं पास जितने भी अभ्यर्थी हैं वो इस भर्ती प्रक्रिया में जो है अपना फॉर्म भर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर बेसिक कंप्यूटर ट्रेनिंग के बारे में भी कहा गया है। दोस्तों, यहाँ पर चयन के उपरांत जितने भी ग्रामीण डाक सेवक ए बी पी एम या फिर बी पी एम के पद पर चयन होगा, तो जिस भी ब्रांच में आपका चयन होगा, जिस भी पोस्ट ऑफिस में चयन होगा, उस पोस्ट ऑफिस में आपको नियुक्ति इसी आधार पर दी जाएगी कि आपको जो है उस एरिया में आपको निवास करना होगा, उस लोकेशन में आपको जो है निवास करना होगा, शर्तों के अधीन जो है आपको नियुक्ति जो है दी जाएगी। इसके अलावा ग्रामीण डाक सेवक ए बी पी एम और बी पी एम के पद पर चयन के लिए यहाँ पर एक शर्त यहाँ पर और रखी गई है, अभ्यर्थियों को साइकिल का ज्ञान होना जरूरी है, साइकिल चालन का। और उसके बाद जो है आपको लाइवलीहुड में आपके ज़मीनी स्तर पर ग्रामीण क्षेत्रों के एरिया का जान पहचान जान भी होना जरूरी है। दोस्तों, ग्रामीण डाक सेवक ए बी पी एम और बी पी एम के पदों पर भर्तियों के लिए अभ्यर्थियों को ऑनलाइन आवेदन करना होगा। इसके लिए उन्हें ऑनलाइन आवेदन का शुल्क भुगतान भी करना होगा, जिसमें यहाँ पर सभी सामान्य वर्ग के, अन्य पिछड़ा वर्ग के, ई डब्ल्यू एस मेल अभ्यर्थियों के लिए सौ रुपये का शुल्क भुगतान ऑनलाइन माध्यम से यहाँ पर करना होगा। इसके अलावा जितने भी यहाँ पर महिला अभ्यर्थी हैं और एस टी एस सी के अभ्यर्थी हैं, उन्हें यहाँ पर किसी भी प्रकार का शुल्क भुगतान जो है यहाँ पर नहीं करना होगा। ग्रामीण डाक सेवक के इन पदों पर चयन के लिए चयन प्रक्रिया यहाँ पर ऑटोमेटिक जनरेटेड मेरिट लिस्ट के हिसाब से यहाँ पर चयन जो है अभ्यर्थियों का किया जाएगा। ऑनलाइन आवेदन करने के लिए अभ्यर्थी ऑनलाइन आवेदन India post dot G O V dot in website पर या फिर A A post dot in slash G D S online पर जा कर के अपना ऑनलाइन आवेदन आठ मार्च दो हज़ार इक्कीस से लेकर के सात अप्रैल दो हज़ार इक्कीस तक कर पाएंगे। ऑनलाइन आवेदन करने के लिए यहाँ पर आपको क्लास टेंथ की मार्कशीट, जिसमें आपके फादर्स का name, mobile number, date of birth, gender, community, आप दिव्यांग हैं या नहीं हैं, आपका स्टेट और टेंथ पास होने का आपको बोर्ड का नाम, ईयर ऑफ पासिंग, इन सारी जानकारियों को जो है आपको यहाँ पर फिल करना होगा। इसके बाद जिन अभ्यर्थियों को शुल्क भुगतान करना है वो अभ्यर्थी शुल्क भुगतान करेंगे और इसका प्रिंट आउट लेकर के जो है अभ्यर्थी रख सकते हैं। तो इस प्रकार से आप यहाँ पर ऑनलाइन आवेदन जो है कर पाएंगे। ऑनलाइन आवेदन करने में यदि आपको कोई समस्या होती है तो कमेंट जरूर कीजिएगा। ऑनलाइन आवेदन करने के संबंध में आपको एक वीडियो भी प्रोवाइड करा दिया जाएगा, जिसमें आप घर बैठे ही अपने मोबाइल फ़ोन या कंप्यूटर, लैपटॉप, डेस्कटॉप के माध्यम से भी उसको देख करके ऑनलाइन आवेदन जो है कर पाएंगे। दोस्तों, जारी किए गए इस विज्ञापन में आप देख पाएंगे ग्रामीण डाक सेवक की वैकेंसी का पोजीशन किस प्रकार से है। छत्तीसगढ़ सर्कल के अंतर्गत में जारी किए गए इस विज्ञापन में जिसका प्रकाशन 8 मार्च को ही हुआ है और 8 मार्च को ही इसका जो है ऑनलाइन आवेदन करने का प्रोसेस चालू कर दिया गया है। अभ्यर्थी 7 अप्रैल 2021 तक ऑनलाइन आवेदन जो है सबमिशन कर पाएंगे। दोस्तों, ग्रामीण डाक सेवक के इन पदों पर चयन प्रक्रिया जो है पूरी तरह से 10वीं के प्रतिशत मेरिट के आधार पर होगी। तो आप इस विज्ञापन में विस्तारपूर्वक से पद की स्थिति देख सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए उदाहरण के तौर पर मैं यहाँ पर बताना चाहूँगा, आठ सौ संतानवे क्रमांक यहाँ पर सीरियल नंबर देखिएगा। रायगढ़ पोस्टल सर्कल डिवीजन के अंतर्गत में रायगढ़ हेड ऑफिस के अंतर्गत में पद की स्थिति है और यहाँ पर एसओ जो है वो रायगढ़ हेड ऑफिस ही रहेगा। Raigarh head office Raigarh SO के अंतर्गत में यहाँ पर धनांगर ब्रांच ऑफिस के अंतर्गत में यहाँ पर पद का श्रेणी पद का नाम दिया गया है G D S A B P M oblique डाक सेवक का पद है। और यहाँ पद की स्थिति जो है सामान्य स्थिति है, जनरल में है ये पद और पद जो है एक पद है, एक पोस्ट है और इस पर चयनित अभ्यर्थी को सैलरी जो है दस हज़ार की दी जाएगी। इस प्रकार से आप पूरा डिटेल्स जो है देख पाएंगे। आप जहाँ जहाँ के लिए फॉर्म भरना चाहते हैं आप देख सकते हैं, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर पद की श्रेणी सामान्य श्रेणी में है, इसलिए जो है यहाँ पर सभी वर्ग के उम्मीदवार फॉर्म भरेंगे, चाहे वो एसटी हो, एससी हो, ओबीसी हो, महिला हो, दिव्यांग हो, सभी यहाँ पर फॉर्म भरेंगे। तो यहाँ पर सिलेक्शन जो है काफ़ी टफ हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर परसेंटेज जो है हाई जाने के चांसेज रहेंगे, क्योंकि ज़्यादा ज़्यादा परसेंट वाले सभी यहाँ पर जनरल में भरेंगे या फिर अपने नज़दीकी क्षेत्र में भरेंगे। तो आप जिस भी श्रेणी कैटेगरी के अंतर्गत में आते हैं, अगर S T, S C, O B C के अंतर्गत में आते हैं तो फॉर्म भरते समय इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। यहाँ पर पद का आरक्षणवार जो है स्थिति देख लीजिएगा कि वो पद जो है कौन से श्रेणी में है, एस टी में है, एस सी में है या फिर ओ बी सी में है या फिर जनरल में है। बाकी जो अपने कैटेगरी वाइज यहाँ पर पोस्ट दिए हैं उन पोस्ट में जो है पर अगर आप आवेदन करते हैं तो सिलेक्शन की यहाँ पर जो है प्रायोरिटी जो है वो बढ़ जाएगी। छत्तीसगढ़ सर्कल के अंतर्गत में इस बार जारी किए गए विज्ञापनों में कुल मिलाकर के ई डब्ल्यू एस अंतर्गत में आर्थिक रूप से पिछड़े वर्ग के अंतर्गत में एक सौ चौबीस पदों पर, ओबीसी अन्य पिछड़ा वर्ग के अंतर्गत में कुल उनतीस पदों, दिव्यांग श्रेणी में ए के अंतर्गत में बारह पद, दिव्यांग श्रेणी के बी अंतर्गत में ग्यारह और दिव्यांग श्रेणी सी के अंतर्गत में ग्यारह पद और दिव्यांग श्रेणी के डी ई अंतर्गत में ग्यारह पदों पर भर्तियां की जाएंगी। इन श्रेणियों के डिटेल्स आप विज्ञापन में देख सकते हैं। एस सी के अंतर्गत में एक सौ उनचास पद जो है एस सी कैटेगरी के अंतर्गत में है। अनुसूचित जनजाति एसटी कैटेगरी के अंतर्गत तीन सौ छब्बीस पोस्ट हैं कुल मिलाकर के पूरे छत्तीसगढ़ सर्कल में और सामान्य वर्ग के अभ्यर्थियों के लिए चार सौ चौंसठ पद हैं पूरे छत्तीसगढ़ सर्कल के अंतर्गत में। इस प्रकार से कुल मिलाकर के ग्यारह सौ सैंतीस पदों पर इस वर्ष जो है ग्रामीण डाक सेवक के पदों पर भर्तियों के लिए विज्ञापन जो है जारी किया गया है। विस्तृत जानकारी के लिए आपको इस पीडीएफ का लिंक और ऑनलाइन आवेदन करने का लिंक, साथ ही साथ में इंडिया पोस्ट के ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में प्राप्त हो जाएगा, जहां से आप जाने करके बारी बारी से उन्हें डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही साथ ऑफिशियल वेबसाइट में जाकर के ऑनलाइन आवेदन भी भर सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो जरूर लाइक कर दीजिएगा, अपने जरूरतमंद दोस्तों और साथियों के साथ भी वीडियो शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं ऐसे ही अन्य रोजगार समाचार और ढेर सारी जानकारियों के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद।